Hi guys I am Neelam Makeover. तो देखिए, आज हम आपको बताएँगे सेल्फ अपर लिप्स या थ्रेडिंग या फोरहेड या चिन एरिया कैसे किया जाता है। तो हम अपने आप कैसे अपर लिप्स कर सकते हैं, फोरहेड कर सकते हैं या चिन एरिया कर सकते हैं या थ्रेडिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आज आपको बताऊँगी कि अपर लिप्स हम खुद कैसे कर सकते हैं। तो बहुत से लोग होते हैं कि जल्दी जल्दी पार्लर नहीं जा पाते और नहीं उनके अपर लिप्स काफ़ी बढ़ जाती हैं और उनको टाइम नहीं मिलता, तो घर में कैसे अपर लिप्स करेंगे। तो देखिए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगी कि आप अपने ही आप खुद से कैसे अपर लिप्स बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, कैसे कैसे करेंगे हम। सबसे पहले हमने ये ऑर्गेनिक धागा लिया है और फिर इसको हम कैसे, देखो अपने थंब में, पैर के अंगूठे में हम इसको पहले अच्छे से लपेटेंगे। तो देखिए कैसे लपेटेंगे। तो देखिए ये हमने ऐसे लपेटा है इसको, इसको तीन चार बार ट्विस्ट करेंगे। अब ये देखिए ऊपर आया। तो देखिए ये नीचे मैंने कैसे आपको करके दिखाया था, अपने थंब में कैसे मैंने इसको ट्विस्ट किया है चार पांच बार, और अब ये हमारे हाथ में है। और सबसे पहले हम कोई भी टेलकम पाउडर लगा लेंगे, जैसे कि ये टेलकम पाउडर है, कोई भी टेलकम पाउडर आप लगाओगे ये, और ये देखिए ये इस तरीके से। अब मैंने ये नीचे थंब में है, मेरे अंगूठे में है, पैर के अंगूठे में है ये मेरे, और इसको मैंने चार पांच बार ट्विस्ट कर रखा है। और इसको देखिए ये ऐसे, और हमें अंगूठा चलाना है, हमें ये कुछ नहीं चलाना, ये हमें अपने पैर का अंगूठा चलाना है। तो ये देखिए दोस्तों, हम्म
रुको रुको रुको।
तो देखिए मैं ये बता रही हूँ कि मैं ये कैसे चला रही हूँ और मेरा नीचे का अंगूठा कैसे चलता है। तो नीचे दे, मैं आपको नीचे दिखाती हूँ कि मेरा ये अंगूठा कैसे चल रहा है। और ये वाला हाथ देखिए, मैं ये देखो, ये मेरा अंगूठा चलेगा। तो हमारा राइट पैर है, ठीक है, राइट पैर का अंगूठे में हम लेंगे, लेफ्ट पैर के अंगूठे में हम नहीं लेंगे क्योंकि उसको चलेगा नहीं। राइट है तो राइट चलेगा। तो राइट पैर के अंगूठे में हमने धागा ट्विस्ट किया है, चार पांच बार ट्विस्ट करना है। और फिर इसको मैंने आपको दिखाया भी पैर मेरे कैसे चल रहा था, अंगूठा मेरे कैसे चल रहा था। तो ये देखिए, ये देखिए,
कर लो पूरे अपर लिप्स में पाउडर लगा देना।
अगर आपका पैर का अंगूठे में जो आपने धागा लपेट रखा है उसको आप ढीला हो जाए तो उसको आप टाइट कर सकते हैं, और अगर आपका वो टूट जाए तो, तो आप दोबारा जोड़ सकते हैं। बहुत इजीली, पेन भी नहीं होता। इसी तरीके से आप देखिए, अगर आपके चिन पे बाल हैं तो देखिए आप ऐसे चिन पे से भी निकाल सकते हैं, और फोरहेड पे हैं तो फोरहेड पे भी। इसी तरीके से आप कहीं से भी बाल निकाल सकते हैं, अपर लिप्स, चिन एरिया और ऊपर फोरहेड का। तो ये ऊपर से सेट भी कर सकते हैं, अपनी थ्रेडिंग को ऊपर से सेट भी कर सकते हैं। ऊपर वाली थ्रेडिंग है जो आपकी, उसको आप अच्छे से सेट भी कर सकते हैं इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से। आप इधर की इधर की कोई भी सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने आप थ्रेडिंग, फोरहेड, अपर लिप्स, चिन एरिया कुछ भी बना सकते हैं। नीचे की तो इजीली नहीं बन पाएगी, बट ऊपर की आपकी सेट हो जाएगी। जो नीचे की थ्रेडिंग हम अपने आप बनाएँगे नीचे से, तो वो मैं आप दूसरे तरीका बताऊँगी आपको, वो किस तरीके से आप बना सकते हैं नीचे वाले। इससे जो मैंने ये पैर का अंगूठे के जो ट्विस्ट करके धागा बताया आपको कैसे लपेटना है, कैसे करना है, ये मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। और ये आपको कैसे रखना है, ये वाला हाथ कैसे चलाना है, ये देखिए मैं दोबारा आपको बता रही हूँ कि कैसे आपको धागा चलाना है और कैसे आपको हाथ चलाना है और कैसे आपको पैर चलाना है। तो दोस्तों एक बार फिर देख लीजिएगा ध्यान से, आप जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी है और आपको पेन भी नहीं होगा, बिल्कुल भी पेन नहीं होगा। अपने हाथ से ज्यादा पेन नहीं होता, दूसरे के हाथ से बहुत पेन होता है। तो जो मेरी जो गर्ल्स है मेरे पार्लर में, जो मेरे पास पार्लर सीखने आती है, मैं उनको यही सिखाती हूँ, तो वो ज्यादातर अपने आप थ्रेड, अपर लिप्स और चिन एरिया, फोरहेड अपने आप कर सकती है, अपने आप कर भी लेती हैं, सिर्फ उनको थ्रेडिंग की जरूरत पड़ती है। तो देखिए ये ट्विस्ट मैंने कैसे किया, और ये, ये ऐसे और ये ऐसे। हम्म तो दोस्तों टैल्कम पाउडर लगाना है पहले, बिना टैल्कम पाउडर के आपको नहीं करना है। पहले टैल्कम पाउडर यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, जहां भी आप करो पहले टैल्कम पाउडर लगाओ, उसके बाद अच्छे से करो और फिर इसको बाद हमें अच्छे से मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा के अच्छे से मसाज कर दो, पेन बिल्कुल भी नहीं होगा। तो दोस्तों आप ये तरीका जरूर अपनाएं जो मैंने आपको बताया है, आपको बहुत अच्छा लगेगा और आसान तरीके से आप कर पाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Okay, bye bye.